फिर से हमारे पास आ चुका है चेनसो मशीन रिपेयरिंग के लिए। तो आप कंपनी देख सकते हैं, पावर टूल्स का ये चेनसो मशीन है। तो देखते रहिए इस वीडियो को पूरा लास्ट तक, देखते हैं क्या प्रॉब्लम है इस मशीन में। Welcome to Kisan machine. तो स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में आपके अपने चैनल Kisan Machine में। तो जैसा कि आपने देखा, स्टार्टर जब मैं खींच रहा हूं तो स्टार्टर बिल्कुल फ्री आ रहा है। तो चलिए स्टार्टर खोलकर सबसे पहले देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। स्टार्टर को खोलकर निकालने के लिए हमें चार एलेंकी बोल्ट खोलना होगा। चार एलेंकी बोल्ट चार एम एम का है। फोर एम एम का एलेंकी लेकर आप चारों बोल्ट को खोल लें। उसके बाद आपका जो स्टार्टर है वो बाहर आ जाएगा। ये देखिए, स्टार्टर को हमने खोल दिया है। अब मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टार्टर रील का जो घाट है वो बिल्कुल सही है। अगर ये घाट आपका घिसा हुआ रहेगा तो स्टार्टर बिल्कुल फ्री आएगा। स्टार्टर रील अगर डैमेज है तो आप स्टार्टर रील को चेंज करें, और अगर स्टार्टर का स्प्रिंग डैमेज है तो आप उसे चेंज करें। स्टार्टर को आप खींच रहे हैं और रोप बाहर आ जा रहा है, रोप अंदर नहीं जाता है। ऐसे में आप स्टार्टर का जो स्प्रिंग है उसे चेंज करें। ये जो आप स्टार्टर देख रहे हैं ये बिल्कुल सही है और अच्छे से वर्क कर रहा है। Kisan Machine चैनल पर आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, ऑल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। फ्लाईव्हील में दोनों साइड से पुशर रड लगा हुआ होता है, तो आप देख सकते हैं इस फ्लाईव्हील में पुशर रड नहीं लगा हुआ है। फ्लाईव्हील में अगर पुशर रड नहीं लगा हुआ रहेगा तो आप जब भी स्टार्टर को खींचेंगे स्टार्टर बिल्कुल फ्री आएगा। तो ये देखिए, ये जो फ्लाईव्हील आप देख रहे हैं इस फ्लाईव्हील में आपको दिख रहा है पुशर रड दोनों तरफ से लगा हुआ है। तो चलिए यहाँ पर मैं फ्लाईव्हील को खोलने वाला हूँ। फ्लाईव्हील को खोलने के लिए आपको तेरह नंबर का रेंच लेना है। फ्लाईव्हील में लगा हुआ नट को खोलने के लिए आप प्लग रेंच से खोल सकते हैं, आपके पास गोटी है तो गोटी से भी खोल सकते हैं या रिंग रेंच से खोल सकते हैं। फ्लाईव्हील में जो नट लगा हुआ है उसे हम ऐसे नहीं खोल सकते हैं। उसे खोलने के लिए हमें प्लग खोलना होगा। प्लग खोलने के बाद सिलेंडर में एक रोप को डालना होगा, एक रस्सी डालकर और पिस्टन को लॉक करना होगा। इसके बाद हम फ्लाईव्हील का जो नट है उसे खोलेंगे। एयर फिल्टर कवर और एयर फिल्टर ये दोनों हमने खोल दिया है। अब मैं खोल रहा हूँ upper plate cover. Upper plate cover खोलने के लिए आपको फोर एम एम का एलेंकी चाहिए। फोर एम एम का एलेंकी लेकर आप सभी बोल्ट को खोल लें। फाइव एलेंकी बोल्ट लगा हुआ है फोर एम एम का। फोर एम एम का एलेंकी लेकर आप सभी बोल्ट को खोल लें। जब आप बोल्ट को खोल लेंगे तो कवर आपका बाहर आ जाएगा। अब मैं स्पार्क प्लग को खोलने वाला हूं। स्पार्क प्लग को खोलने के लिए आपको प्लग रेंच चाहिए। प्लग रेंच लेकर आप इस तरह से स्पार्क प्लग को खोल लें। फ्लाईव्हील में जो नट लगा हुआ है उसे खोलने के लिए हम सिलेंडर में एक रॉप को डालेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं हमारे पास एक रस्सी है।
इस रस्सी को हम इस तरह से सिलेंडर में डालकर और पिस्टन को लॉक करेंगे। इसके बाद फ्लाईव्हील में लगा हुआ नट को हम प्लग रेंच की मदद से खोलेंगे। चलिए अब मैं फ्लाईव्हील का जो नट है वो खोलने वाला हूँ। फ्लाईव्हील का नट खोलेंगे, इसके बाद हम फ्लाईव्हील को बाहर निकालेंगे। हमारे पास है प्लग रेंच। प्लग रेंच की मदद से हम नट को खोलेंगे। प्लग रेंच आपके पास नहीं है तो आप तेरह नंबर का गोटी और हैंडल लेकर नट को खोल सकते हैं, या तेरह नंबर का रिंग रेंच है तो रिंग रेंच से भी खोल सकते हैं। फ्लाईव्हील को बाहर निकालने के लिए नट को पूरा नहीं खोलना है। नट को ऊपर तक खोलने के बाद आप इस तरह से नट में हथौड़े ठोकें। हथौड़े को जब आप इस तरह से ठोकेंगे तो आपका जो फ्लाईव्हील है वो खुल जाएगा। हथौड़े लेकर आप नट को इस तरह से खोलेंगे तो ये देखिए फ्लाईव्हील खुल चुका है। अब आप नट को खोलें, इसके बाद फ्लाईव्हील को बाहर निकालें। इस वीडियो से आपको नॉलेज मिल रहा है तो आप इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। ऑल वाले ऑप्शन पे क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। फ्लाईव्हील में यहाँ पर आपको गैप दिख रहा है जहाँ पर की लगता है, इसे भी आप चेक कर लें। फ्लाईव्हील में जो गैप है वो अगर फैल गया है या डैमेज है तो आप फ्लाईव्हील को चेंज करें। फ्लाईव्हील में एक की लगा हुआ होता है, तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। फ्लाईव्हील का जो की है उसे मैं दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए फ्लाईव्हील को निकालते वक्त की गिर गया था, जैसा कि आप देख सकते हैं ये है की। ये जो की है ये बिल्कुल सही होना चाहिए। की अगर घिस गया है या डैमेज है तो आप की को चेंज करें। अगर की डैमेज है या घिस गया है तो आप फ्लाईव्हील को जब भी फिट करेंगे आपका जो फ्लाईव्हील है वो वर्क नहीं करेगा। की को आप इस तरह से क्रैंक में लगा दें, इसके बाद आप फ्लाईव्हील को लगाएं। ये देखिए हमारे पास एक फ्लाईव्हील है, इसी फ्लाईव्हील को मैं फिट करने वाला हूँ इस मशीन में। ये देखिए पुशर रड जो है आपका इस तरह से वर्क करना चाहिए। ये देखिए इस तरह से पुशर रड जो है काम करना चाहिए। अगर नहीं कर रहा है तो आप स्प्रिंग को चेंज करें। ये देखिए फ्लाईव्हील में यहाँ पर गैप है जहाँ पर की लॉक होता है। ये जो गैप है ये बिल्कुल सही होना चाहिए। गैप अगर फैला हुआ है या डैमेज है तो आप फ्लाईव्हील को चेंज करें। चैनसो मशीन हो पेड़ काटने वाला या ब्रश कटर हो घास काटने के लिए, आपको किसी भी मशीन का स्पेयर पार्ट्स चाहिए आप मुझे कॉल कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा, आप चाहें तो मैसेज कर सकते हैं या डायरेक्ट कॉल भी कर सकते हैं। घर पे ही आप अपने मशीनों का रिपेयरिंग करना चाहते हैं और आपके पास टूल किट नहीं है, ये सभी टूल किट सेट को आप घर बैठे ही मंगवा सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने सभी टूल किट का लिंक डाल दिया है, लिंक पे क्लिक करके आप टूल किट घर बैठे ही ऑर्डर कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।